अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ruqaya, आप देख रहे हैं pyari ruqaya ka kitchen। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हम सिर्फ दो अंडों के साथ इतना हाइटेड सुपर moist cake कैसे बनाएंगे। घर का नॉर्मल जो कच्चा घी होता है उसको हम लोग किस तरीके से मक्खन में कन्वर्ट करते हैं और किस तरीके से हम बेकरी जैसा बहुत ही मोइस्ट सुपर सॉफ्ट और fluffy cake बनाते हैं। आज का केक थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। जिन बहनों के पास चीज़ें अवेलेबल नहीं होती, बटर बहुत महंगा लगता है, वो इस तरह का super moist sponge tea cake कैसे बना सकते हैं। इसको आप लोग इस केक के ऊपर क्रीम वर्क भी कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग सी रेसिपी को। तो यहाँ पर आपने कुछ बातों का ध्यान करना है कि जब भी आप लोगों ने कोई सा भी spong बनाना होता है तो प्री हीट करने के लिए अवन या पतीले को पहले रख दीजिएगा। जो भी बॉल वगैरह यूज़ करेंगे नीट एंड क्लीन हो, उसके अंदर पानी मौजूद ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर क्या करना है हमने, सबसे पहले जो है ना मैंने यहाँ पर घी ले लिया था जिसे मैंने शॉर्टनिंग बनाई हुई है। तो अभी मैंने इसके अंदर shortening, homemade shortening use की है, मैं बाहर की शॉर्टनिंग यूज़ नहीं करती हूँ। तो उसके साथ मैंने चीनी लेके उसे मिक्सी में पीस लिया था। तो मैं पाउडर शुगर यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ताकि जो है ना हम लोग बीट करने में हमें आसानी हो। अच्छा, अब अक्सर लोग कहेंगे हमारे पास शॉर्टनिंग नहीं है और ना हम लोग बना के रखते हैं, तो फिर आप लोगों ने परेशान नहीं होना। आप लोगों ने क्या करना है, घी ले लेना है, उसको चूल्हे पे मेल्ट कर लीजिएगा। जो क्वांटिटी बताई गई है, जब वो मेल्ट हो जाए उसको आप फ्रीज़र में दस मिनट के लिए रखिएगा, वो जम जाएगा। पाँच मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर वापस रखिएगा, वो हल्का फुल्का सॉफ्ट होगा, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होगा। तो फिर आपने बीटर से इसको बीट करना शुरू कर देना है। चीनी और हमारी जो शॉर्टनिंग होगी या घी होगा उसको आपने मुसलसल मीडियम टू हाई स्पीड पर चार मिनट तक बीट करना है, ठीक है, क्योंकि जितना अच्छा और fluffy हमारा पहला मिक्सचर होगा उतना ज़्यादा अच्छा केक बनेगा। यहाँ पर हमने वन बाय वन अंडा ऐड करते जाना है। अंडे का साइज़ अगर छोटा होगा, जैसे कि फोर्टी या फोर्टी टू ग्राम का, तो अंडों की तादाद बढ़ाइएगा। आप लोग ये अक्सर बोलते हैं ना कि एक आपका बहुत बड़ा लगता है, हम उतने में बनाते हैं, कम क्यों लगता है, तो उसमें ये होता है कि अगर अंडों का साइज़ छोटा बड़ा हो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है केक पर, ठीक है। और अगर जो लोग एगलेस खाना चाहते हैं वो एगलेस वाली रेसिपीज़ की सीरीज़ इंशाअल्लाह मैं प्रॉपर लेकर आने वाली हूँ आप लोगों के लिए, और जो है ना वो भी आप लोगों को बहुत पसंद आएंगी। एक एक करके हमने दोनों अंडे इसके अंदर ऐड करने हैं, साइड्स नीट करते जाएंगे ताकि जितना घी शॉर्टनिंग है वो सब अच्छे से मिक्स हो जाए। ये बहुत ज़्यादा fluffy और हल्का होगा तभी इसको टाइम लगेगा। उसके बाद यहाँ पर हमने ले लिया है मैदा, और मैदे के अंदर मैंने half tablespoon baking powder add कर दिया है। और उसके बाद जो है ना हम लोग इसके अंदर फ़ोल्ड कर लेंगे। आप हल्के हाथों से फ़ोल्ड कर लो या आप लोग जो है ना इलेक्ट्रिक बीटर से फ़ोल्ड कर लो, इसको जिस तरह भी चाहो आप लोग फ़ोल्ड कर सकते हो। और आप लोगों ने जो है ना अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर देना है। अच्छा, जब आपने फोल्डिंग करनी है तो कोशिश करना है कि जो इलेक्ट्रिक बीटर है उसको आप लोगों ने स्लो स्पीड पर चलाना है। अगर आपने हाई स्पीड पर चलाया तो वो सारा जो होगा ना, जो भी हमने fluffy किया हुआ है वो बैठ जाएगा और फिर आपका spong हार्ड हो जाएगा।
थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाना है। आप स्पून से कर लो, स्पैचुला से कर लो, हैंड से कर लो। वनीला एसेंस जाएगा इसके अंदर हाफ़ टी स्पून, ठीक है। और अगर आप लोग अच्छा टेस्ट डालना चाहते हैं कि अच्छा टेस्ट हो तो फिर आप इसके अंदर बटर एसेंस भी थोड़ा सा ऐड कर लें, साथ में इलायची एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप लोग कैसा टेस्ट लेना चाह रहे हो। जो आप लोगों के टेस्ट को, जो आप लोगों को अच्छा टेस्ट लगे आपकी फैमिली में, आपके कस्टमर को, आप लोग वो वाला फ्लेवर इसके अंदर ऐड कर लो, वो उसी फ्लेवर का आपका Tea Cake बन जाएगा। तो यहाँ पर जो है ना अच्छे तरीके से इसे मैंने एक बार जो है ना बीट कर लिया था, ताकि जितना भी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं मुझे बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स ना करना पड़े, मुझे बार बार इसको मिक्सिंग ना करनी पड़े, इसलिए जो है ना मैंने इलेक्ट्रिक बीटर से मिक्स कर लिया था। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है, आप लोग इसी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये अच्छे तरीके से बीट हो चुका है। आ, मुझे बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए मैं बहुत स्लो बात कर रही हूँ। और अगर आप लोगों को लगे आवाज़ के लिए तो उसके लिए माजरत, I am really sorry. आप लोग दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। जो सब लोग कमेंट्स कर रहे हैं उनका जज़ाक अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जैसी मैं सेहतयाब होती हूँ मैं आप लोगों के लिए अगले सीरीज़ प्रॉपर लेकर आने वाली हूँ। तो यहाँ पर जो है ना अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है, एक बार देख लेना है कोई मैदा वगैरह जो है ना वो कहीं पर बैठा ना हो। और अगर आप लोग बेकिंग की क्लासेस लेना चाहते हैं तो वो भी आप लोग ले सकते हैं। आप लोगों को नंबर जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर एट बाई एट इंच का मोल्ड लिया था, ऑयल से ग्रीस किया, बटर पेपर लगाया हुआ है। और इसका बैटर जो होगा ना वो इस तरह का थिक ही होगा। इसके ऊपर आप लोग नट्स लगाओगे, नट्स कभी नहीं बैठेंगे। आप लोग ड्राई फ्रूट्स कुछ भी इसके ऊपर जो लगाना चाहो, पिस्ता, बादाम, काजू, जो आपका फेवरेट है आप लगा सकते हो, वो ऊपर वाली लेयर पे ही रहेंगे। बीच में मिक्स करना हो तो ड्राई फ्रूट्स लेकर आप लोग हल्के से मैदे में डस्ट करके फोल्ड भी कर सकते हो। तो यहाँ पर इसके अंदर मैंने कलर ऐड नहीं किया। अगर आप लोग हल्का सा अच्छा सा येलोइश कलर लेना चाहते हो तो हल्का सा पाउडर कलर भी ऐड कर सकते हैं। टैप टैप करेंगे और इसे बेक कर लेंगे। 180 पे बेक करेंगे, लोअर रॉड पे बेक करेंगे और तकरीबन 30 से 35 मिनट। गैस ओवन है तो उसमें भी 30 मिनट लगेंगे, लोअर रॉड ही ऑन रहेगा। पतीले में मीडियम टू लो फ्लेम पे रखेंगे और तकरीबन 30 से 35 मिनट लगेंगे। ऑलमोस्ट अगर एक जैसी हीट आप लोग रखोगे तो उतनी ही देर में ही हर जगह बेक होता है। तो यहाँ पर जो है ना ये बहुत अच्छे तरीके से बेक हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कितना हाइटेड है, माशाल्लाह से कलर बहुत अच्छा आया है और ये बहुत सुपर सॉफ्ट और मोइस्ट बनता है। आप लोग इसे हाई टी में आप लोग इसको बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, मेहमान आए फ़ौरन बना सकते हैं इसको। और अगर सेल करने पे आए तो आप इसका वेट पहले नोट कीजिएगा। इसका वेट जिस ये जो घी वाले बटर वाले होते हैं ना वो थोड़े से हैवी केक्स होते हैं, ठीक है, ऑयल वाले हल्के होते हैं। तो जितना इसका वेट होगा उससे वन फिफ्टी टू हंड्रेड ऊपर रखकर आप लोग सेल कर सकते हैं। पूरा टोटल वेट देख लीजिएगा।
तो यहाँ पर मैं आपको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ। अभी ये गर्मा गर्म है और लेकिन माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे लुक कितना अच्छा आ रहा है और कटिंग करने के दौरान भी आपको नज़र आ जाएगा ये कितना ज़बरदस्त बना है। तो इसके ऊपर जो कलर आता है वो इसलिए आता है कि आप लोगों ने अवन को या पतीला हो जो भी आप यूज़ कर रहे हो उसकी प्री हीटिंग अच्छी की हुई है, उसका जो टेम्परेचर है ना वो बिल्कुल सही है, उसको सही टेम्परेचर मिल रहा है। और मैंने बहुत सारी वीडियोस में बताया हुआ है कि अगर आप लोगों का फिर भी कलर अच्छा नहीं आ रहा तो आप लोग केक बोर्ड रख कर या पिज़्ज़ा ट्रे रख कर, पिज़्ज़ा पैन रख कर किस तरीके से कलर दे सकते हैं, वो वीडियो भी प्लेलिस्ट में पड़ी है, आप लोग देख सकते हो। तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। और अगर आप लोग बेकिंग एंड या पिज़्ज़ा की क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। हेयर ऑयल के लिए भी यही नंबर है। मुझे आप लोगों की दुआओं की और आप लोगों के कमेंट्स की बहुत अशद ज़रूरत है, तो मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स करेंगे और मुझे दुआओं में याद रखेंगे। मैं आप लोगों के साथ बहुत मुखलिस हूँ, मुझे पूरी उम्मीद है आप सब मेरी यूट्यूब फैमिली भी मेरे साथ उतनी मुखलिस है। मेडिसिन ले रही हूँ और अभी मैं इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं हुई है, मुझे बहुत ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन हो गया था बहुत सीवियर किस्म का, जिसकी वजह से मेरी जो वॉइस है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो इसलिए बस आप लोग दुआ करें, ज़रूरत है। और जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं उनका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाक अल्लाह आप लोगों के इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करने का और इतनी ढेर सारी दुआएं देने के लिए बहुत शुक्रिया। जिन लोगों को मैं व्हाट्सएप पे जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ तो उनके लिए माजरत, I am really sorry. जैसे मेरी तबीयत बेहतर होती है मैं सबको रिप्लाई करूँगी। अल्लाह हाफिज़।